सो दोस्तों यह चैप्टर जो है काफी लंबा सा और रहा इसमें हमने बहुत सारी प्रॉपर्टीज बहुत सारी कोशन सौल के सबसे अच्छी खास बात इस चैप्टर की है एक तो यह बहुत इम्पोर्टेंट है हर कहीं आपकी लाइफ में काम में आएगा दूसरा यह चैप्टर की खासियत है इसके सम्स बहुत छोटे छोटे होते हैं यहाँ पर ज्यादा प्रॉब्लम्स हम नहीं है ज्यादा कॉम्प्लिकेशन नहीं है बस अगर आपकी टेबल और डिविजन अच्छे हो आप उसमें स्ट्रॉंग हो तो इस चैप्टर को आप दो चीज़ क्लियर होना चाहिए and definition की what is perfect square and what are the square roots ठीक है इस चैप्टर को end करते हुए दो important property और है जो बहुत ही important है जो आपको आगे further classes में भी काम में आएंगी तो आप उनको ध्यान से दिख्या है if you have situation like root a into root b तो आप उसे root a भी लेख सकते हैं या इसका vice versa if you have a b तो आप उसे square root of a and square root of b लेख सकते हैं मैं इसको समझाओंगी तब आपको ज़्यादा clear होगी पहले मैं property लिख लो if you have root a upon root b then you can write root a upon b common कर सकते होल में ठीक है this is equivalent to this and this is equivalent to this अभी a b के form में यह समझ नहीं आ रहा है but हम इसे ऐसे solve कर सकते हैं like I have root 5 into root 2 तो अभी इसका तो कोई solution नहीं है 5 भी perfect square नहीं है 2 भी perfect square नहीं है अगर decimal में values निकाला है तब ही आप इसे solve कर सकते हैं but यह perfect square है क्या नहीं है तो हम इसका answer क्या दे देंगे root 10 यह आपके पस root 10 है तो आप उसे root 5 into root 2 लिख सकते हैं एक और और छोटा सा example ले ले like I have root 3 into root 7 तो आपका result होगा root 21 और if you have 21 तो आप उसे factorize करके पहले ऐसा करेंगे और ऐसा करेंगे दोनो right left से मैंने आपको solve करके बता दिया similarly division में भी ऐसा होगा like आपके पाप से root 25 upon root 25 मत लेजिए 27 ले लेजिए and root 3 तो आप इसे आप देखिए solve करना ही जी हो जाएगा 3 9s are 27 तो आपके पास result होगा root 9 and root 9 is always equal to 3 because 9 is a perfect square तो यह property जो है यह property आपको mind में रखना है क्योंकि आप जो हम 5 question लेंगे वह in property पे based होगे ठीक है and root क्या होता है root मैं अगर बोल रहे हूं means square root की ही बात कर रहे हूं generally हम square root square root ना use करके उसकी place पे root use करते हैं but actually we are solving square roots right property clear होना चाहिए property clear होगी तब ही आप यह वाले pattern के question solve कर पाएंगे first example है square root of 441 upon 961 सबसे बहले तो आप इनको आबस में देखेंगी cut down हो रहे हैं बट यह नहीं हो रहे है ठीक है अब cut down नहीं हो रहे है आप try करके देखेगा जब cut down नहीं हो रहे हम property apply करेगे तो हम individually root में लिखेगे ठीक है कौन सी property मैंने लगई अब भी जस्ट आपको बताए if you have root A upon B then you can write individually and you have individually this then you can write in this manner also तो हमने property apply कर दी apply करने से क्या benefit मिला square root of 441 आप fine कर सकते हैं ठीक है आप यहाँ पर again आपकी situation आ गई कि आप दो तरीके से square root fine कर सकते हैं जिसमें comfortable हो आप वो use करिये पहला method होता है prime factorization method and दूसरा method है long division method है दोनों हमने solve किये और मैं इस particular question को आपको दोनों से solve करके बताती हूं ठीक है तो यहाँ पर हम square root of 441 solve करेंगे मैं पहले prime factorization ले लेती हूं then long division भी साथ में ही ले लेती हूं long division में हमें pair बनाना होता है ठीक है prime factorization किया यह odd number है 2 से तो जाएगा नहीं हम 3 से try करते हैं 3 1s are 3 3 4s are 12 3 7s are 21 अगें यह 3 से चला जाएगा 3 4s are 12 3 9s are 27 7 7s are 49 7 1s are 7 यह revision के लिए हमने prime factorization method भी ले लिया root 441 किसके equal आया square root of 3 into 3 into 7 into 7 means हमने इसके place पर उसके factors को लिख दिया अब जब हमाया पास square root होता है तो हम क्या करते हैं 2 2 का pairing करते हैं और उनका एक number consider करते हैं यहाँ पर 2 3 हैं तो square root remove करने के लिए हमें एक लेना होगा 7 में सी भी एक ले लिया so finally it is 21 the square root of 441 is 21 even आपको check भी करना चाहिए तो 21 into 21 जब भी आप करेंगे तो it will give you result 441 ठीक है यह हुआ factorization अब मैं इसी को आपको normally भी solve करके long division से बताती हूँ हमें 4 ले क्याना है तो 2 2 is a 4 equal आगया remainder 0 हो गया पूरा की पूरा pair copy होगा और यहाँ पर immediately आपको 4 add करना होगा according to the procedure 1 ले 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 ले, 41 1s of 41 remainder 0 आया means perfect square था यह and the square root of 4 41 is 21, right now in place of this I can write 21 और आप procedure से करें तो काइदे से आपको either factorize way में या ऐसा लिखना चाहिए but यह आपके उपर depend करता है मैं एक step increase कर रहू हूँ but it is not necessary step, ठीक है and then it will equivalent to 21 जो हमने अभी solve क्या अब problem आई, दूसरे number की यह तो हमने केवल एक number solve क्या, अब हमारा है 961, ठीक है denominator जो है that is 961, 961 किसका square root होगा, sorry 961 का square root क्या होगा फिर आप prime factorization लगा के देखे, 961, so हमने 961 लिया and prime factorization factorization apply करने की कोशिश की, table सोची आप इसको, आप इसको 3, 5, 7, 9 try करते जाएंगे, करते जाएंगे, करते जाएंगे but यह किसी भी table में नहीं आएगा यह केवल 31 की table में ही आएगा, अब problem आपको यह आजाएगी की 31 की table तो हमें नहीं आती है आइधर तो आपको permutation ले लेके solve करके देखना पड़ेगा, 29, 29, 27, 27 ऐसे try करकर के आप चाहे तो solve कर सकते हैं, तब आपको atlas मिलेगा की 31 into 31 करने से 961 आया, but यहाँ पर इस particular question पर क्या prime factorization method useful है? नहीं, because आपको permutations लगाने पड़े, combination बनाने पड़े के हमें यह multiply यह करने से 961 आया, इसी लिए long division method introduce हुआ था and it is very important and useful की ऐसे number जो prime factorization से भी solve नहीं होते, वो long division method से solve हो जाते हैं, तो इस method की अपनी identity है and importance है और यह हमें lifelong नहीं भूलना है, ठीक है? आप देखें किता हीजील हो जाएगा? 3, 3 is a 9, remainder 0, यहां 3 हमने add कर दिया, ठीक है? अब यहां हमने 61 कोपी किया, 1, 1, 61, 1 जा 61 and remainder is 0 means आपका 31 जो है वो आ गया answer तो the square root of 9, 61 is and 2 है, square root से बाहर आएगा, तो 31 हो जाना question was very simple क्योंकि numerator, denominator को आपको simple solve करना था, but उनके square roots थे, root find करना थोड़ा यहां पर आपको ध्यान देना है, कि कैसे हमें find करना है, जो method easy लगती है, जिससे जल्दी answer आता है, उसको आप prefer करेंगे, ठीक है? अगर specifically उनने कहा है कि long division ही apply करना है, then तो you need to apply long division method, else it depends on your convenience, ठीक है? now next is find the square root of, अच्छा question है, ध्यान से देखिये, find the square root of 156 upon 169, square root of, तो सबसे पहले हम symbolic form में लिखेंगे, 1 of 56 upon 196, but it is in mixed numeral, अब mixed numeral है, तो हम इसे normal number में solve करना होगा, mixed numeral कैसे solve करते हैं? यह and यह term multiply होगी and उसमें यह term add होगी, मैं आपको through procedure बताती हो, you need to do 1 into 196 plus 56 upon 196, mixed numeral आपको solve करना आना चाहिए, एक simple example लेले, 2 1 by 5, इन दोनों का multiply होगा, 5 2 is a 10, उसमें यह 1 add होगा, 5 2 is a 10 plus 1 upon 5 means 11 by 5, the mixed numeral 2 1 5 is equivalent to 11 by 5, similarly हमने यह बड़ा सा जो mixed numeral है, इसको solve किया, चिके, पहले तो question को convert करना पड़ेगा, mixed numeral से normal fraction, अब आपका convert होके ही आगया, 196 1 is a 196, उसमें 56 add होए, so it is equivalent to 225 upon 169, ठीक है, question अब आपका actually यह होगया, यहाँ सबसे पहले कोशिश हम देखेंगे, कि cancel तो नहीं हो रहा है, simplify तो नहीं हो रहा है, नहीं हो रहा है, then what you will do, you will apply property, which property? Individually लिखने वाली, property says, if you have a upon b, then you can write square root of a and square root of b, तो वो property हम नहीं हापे, अपलाए काते, right? Now, 225 and 169, आपके पास again वही दो option, आप चाहें तो factorize करें, and आप चाहें तो long division method से निकालें, I'll prefer long division method, क्योंकि factorization में एक ही problem आते है, table बहुत strong होना चाहिए, जो generally आप लोग नहीं पढ़ते हैं, ठीक है? तो better है कि apply long division method, 225 बहुत जल्दी से हो जाएगा यह, हमने 225, pairing बना दी, हमने 2 है, तो 1, 1 जा 1, right? अभी क्या हुआ, remainder 1, यहां पे 1 हमने add कर दिया, so it is 2, 25 एक pair है, हमने copy कर दिया, 25, 5 जा 125, remainder 0 means, the square root of 225 is 15 and finally it is, sorry, square root से अभी बहर आ जाएगा, so your answer is 15. Now, अब आपके पास है 169, तो हम immediately 169 को भी long division से ही solve करेंगे, otherwise आपको table याद होना चाहिए, 1, 1 is a 1, 69 हमने copy कर लिया, यहां 1 हमने add कर दिया, 69 लाना है, तो हम यहां 3 जा से कर देंगे, 23, 3 जा 69 and remainder is 0 means 13 आ गया, so 169 के जो factor है, वो क्या हुआ है 13 into 13 and square root से बाहर आके वो हो गया 13, तो कितना simple हमने long division method से solve क्या, but in case आप 169 को prime factorization से solve करते तब क्या होता, आप 3 से देते नहीं जाता, 5 से देते नहीं जाता, 7 से देते नहीं जाता, 9 से देते नहीं, 11 से देते तो भी नहीं जाता, 169 is only divisible by 13, तो मैंने आपको इसलिए clearly कहा कि table अगर आपको याद हो, तो आप prime factorization को preference दे, otherwise आप long division को ही preference दे, ठीके, तो कितना simple question था, square root of 225 वो 15, square root of 169 वो 13, बड़ी निकाल ले के लिए हमें कांसी method अपलाई कनी पड़ी, long division method, अगला question है, square root of, find the square root of 243 upon 363, now another one is find the value of 243, value of square root of 243 upon 363, now as I told you कि हमें पहले इसको simplify होता है क्या, वो try करना चाहिए, पहला step हमारा क्या होगा, कि हम यह try करने की कोशिश करेंगे, कि यह simplify हो रहा है, तो by chance यह हो रहा है, यह 3 की table में है, यह भी cancel हो रहा है, तो हम इसे 3, sorry by mistake I have put 1, actually it is 363, तो हम इसे पहले 3 से cut down करेंगे, जब इसे 3 से cut down करेंगे, that will give you 3 8s are 24, 3 1s are 3, now इसको जब cut down करेंगे, 3 1s are 3, 3 2s are 6, 3 1s are 3, so now your actual question is 81 upon 121, earlier it was 243 upon 363, now it is in simplest form, अब 81 का square root है, तो मैंने आपको जैसे बताया था, minimum 10 तक के तो आपको याद रखना ही चाहिए, तो आपका immediately answer होना चाहिए 9, because 9, 9 is a 81, हम इसे method के थूँ solve भी करेंगे, but directly you can write, पहले तो आप property apply कर दे, individual कर दे इसे and now you can directly write 9, similarly 121 जो है 11 का square root होता है, but in case आपको ऐसा लग रहा है कि ने हमें याद नहीं हो रहें, तो आप बहुत ही आसानी से इसे solve कर सकते, long division method से, pair बना दिया, ऐसा number choose करना है, जो 81 दे या 81 से कम, remainder 0 आगया means square root of this is 9, similarly 121 आप pair बना दे, बहुत ही आसानी से हो जाएगा, 1 बंजा 1, remainder 0, pair copy किया, but यहाँ add करना न भूले, तो यह हो गया 2, 1 से दिया 21, 1 जा 21, remainder 0 means 11 and 9 आजा square root of this question, इता easily हो गया, ठीक है, but कब हुआ, जब हमने उसे थोड़ा सा simplify किया, तो यह भी हमें पहला step याद रखता है, कि जो भी question दिया है, पहले वो cut down हो रहा है क्या, अगर वो cut down हो रहा है तो उसको lowest form में convert करिये, then आप उसका square root टेका लिए, ठीक है, अब दूसरा question लेंगे, अभी हमने divide के बहुत सारे ले लिए, अब हम लेते हैं, multiply, find the value of, बहुत simple question रहेंगे and बहुत scoring है यह chapter, 45 into 20, now in this question I have multiplication, तो what I will do, I will apply property, root A into root B is equivalent to root AB, तो सबसे पहले हम question को convert कर देंगे and now my question is this, individually न होके common होगय है, अब हम 45 और 20 के क्या करेंगे, factor निकालेंगे, 5 9 जा 45, 3 3 जा 9, 3 जा 3, बहुत ही simple है, 20 के भी factor निकालेंगे, 2 10 जा 20, 2 5 जा 10, 5 जा 5, तो हम यह पस factor हागे, now in place of 45, I can write 5 into 3 into 3, similarly in place of 2, I can write this and they all in under square root, अब हम square root जब भी होता है, तो क्या करते हैं? pairing करते हैं, यह pair बन गया and यह 5 and यह 5 मिला के भी एक pair बन गया, means 3 pair हमारे पास बने है, square root remove हो जाएगा and 3 जो है हमारा बहार हो जाएगा, 2 बहार हो जाएगा और एक 5 बहार हो जाएगा, 5 2 is a 10, 3 is a 30 is your answer, square root remove करने की condition को आपको ध्यान रखना पड़ेगा, कि हमेशा pair बनाना होगा, same number का, और वो same number square root से remove होके, plain number में convert हो जाएगा, means 2 3 का 1 3 हो जाएगा, 2 2 का 1 2 हो जाएगा and these 2 5 will give you 1 5, right, तो यह multiplication का question था, और question लेते हैं, multiplication के, next is 98, 98 multiply by 1 6, ठीके, सबसे बहले property अप्लाई करें, property अप्लाई करने पे, हमने ने common में लिख दिया, एक साथ लिख दिया, ठीके, root a into root b is always equal to square root of a into b, अब हम दोनों को क्या करेंगे, simultaneously factorize करेंगे, 98, 2 4s are 8, 2 9s are 18, 7 7, 1 6 2, 2 से जाएगा, 2 8s are 16, 2 1s are 2, इसको हम direct भी दे सकते हैं, बढ़ हम, चलिए हम direct देते हैं, क्योंकि अब हमने last question में 81 निकाला है, 9 9s are 81, ठीके, तो हमाई factor हागे, अब हम in place of this factors को put करेंगे, 2 into 7 into 7 into 2 into 9 into 9, but, सब square root के अंदर हैं, जभी भी square root के अंदर हैं, तो हमें हमेशा condition याद रखनी हैं, हमें pair बनाने हैं, और यह 2 और यह 2 will make another pair of 2, ठीके, सारे pair में हैं, तो square root remove हो जाएगा, एक pair से 2 मिलेगा, एक pair से 7 मिलेगा, एक pair से 9 मिलेगा, 7 to the 14, 9 जा हमें करना हैं, and your answer will be 14 into 9, 126, ठीके, the square root of 98 into 162 is 126, student यह जो हमने property पडी, this is very very simple property, but इसका application आपको further classes में और further chapters में भी आएगा, तो आप इसको अच्छे से practice करेए, हम divide के 2-3 और question लेते हैं, जिससे आप comfortable हो जाए, अब हम quickly 3-4 question लेंगे, अब मैं उनको long division से solve करना, नहीं बताऊंगी, हम directly answer put करेंगे, and this is your last example, root 16 upon 81, सबसे बहले हम property apply करेंगे, individually लेख देगे, ठीके, now you already know the square root of 16 is, and 81 is, अब थोड़ा सा आप table पे concentrate करके, directly लिखना सिखे, pair बना, square root से बहार आगया, similarly ये भी बहार आगया, ठीके, बहुत ही simple way में हो गया, दूसरा लेंगे, just for practice, I am taking these examples, these are very very easy examples, individually लिख देंगे, property है, root a divided, root a b divide में है, तो individually property apply कर दें, 64 को I can write 8 into 8, क्योंकि perfect square है, 225 को I can write 15, 15s are 225, यहां पर मैं long division या factorization के through नहीं, direct याद है value, इसलिए लिख रहे है, ठीक है, pair है, तो remove हो जाएगा square root, and यहां भी remove हो जाएगा, अगर आगय ये simplify हो रहे है, तो आपने simplify करें, नहीं हो रहे हैं, तो ऐसा ही answer छोड सकते हैं, another one is, 121 upon 256, square root of 121 upon square root of 256, ठीक है, square root of 121, अभी हमने बहुत सारी question solve किया, I can write 11 into 11, 256 को हम, मुझे तो direct याद है, बट मैं आपके समझाने के लिए, इसे solve कर देती हूँ, बाकि मुझे पता है, 256 का square root क्या होता है, बाच, इसको हम बहुत जल्दी solve करेंगे, 111, remainder बचा 1, 1 यहां हमने add कर दिया, 56 हमने copy किया, हम ऐसा number choose करेंगे, 4 4 जा नहीं हुका, 4 4 जा 16, 4 2 जा 6 सी, 6 6 जा 36, 3 कैरी गया, 6 2 जा 12, 3 15, simple division से हमने solve किया, so your answer is 16, square root of 256 is 16, pair हुआ, root remove हो जाएगा, similarly यहां भी pair है, to square root remove हो जाएगा, so your answer will be 11 upon 16, quickly हम ऐसे भी solve कर सकते हैं, बस उसके लिए आपको table बहुत जादा याद होना चाहिए, धरो होना चाहिए, जिससे हम बचते हैं, वो अब हमें यहां पर application में लगेगी, ठीक है, तो student, this was the last pattern of the square and square root, अब मैं एक छोड़ा सा brief देती हूँ, in this chapter, we have learnt first square, square क्या होता है, square means the number multiply by itself, like 2 into 2, 2 into 2 will always give you 2 square, और यह कहां से आता है, यह पूरा procedure मैंने आपको समझाया हुआ है, कोई भी number जब उसी number से multiply होता है, तो वो square में क्यों convert हो जाता है, उसके लिए power and exponent की एक बहुत important property apply होती है, जो property होती है, मैं आपको एक बार recall कराती हूँ, क्योंकि वो इस chapter में बहुत frequently used में आती है, कोई भी number multiply करने से square में इसलिए convert होता है, इसकी कोई power नहीं है means 1 है, basis same होते हैं तो power जो है वो add हो जाती है, और finally 1 plus 1 बनता है 2, property जो है मैं आपको फिर से बता देती हूँ, if a to the power m and a to the power n basis same है, then power will be added, this is very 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 important property of mathematics, तो आपको इसको बहुत याद रखना है, like I am saying x multiply by x, so it will become x square, how? because इनकी कोई power नहीं है, तो वो 1 है, x to the power 1 plus 1 हो जाएगा, क्योंकि base जो है वो same है, and finally it will give you square, तो हमने सबसे पहले square पढ़ा, कि what is square actually, square means कोई भी number उसी number से एक बार multiply होना चाहिए, ठीक है, square पढ़ने के बाद हमने square की properties पढ़ी, कि perfect square क्या होता है, perfect square पढ़ने के बाद हमने square root पढ़ा, square root कुछ भी नहीं होता है, जो भी यह दिया हुआ है, like I have this, square root means होता है, जो भी दिया है उसकी power half, means again I am repeating this cap, यहां पर यह जो cap है, it is always equivalent to power half, power में जब भी हम इसे convert करेंगे, तो वह half में जाके convert होगी, कभी-कभी यह cap ऐसी दी होती है, और कभी-कभी यह cap ऐसी दी होती है, दोनों का meaning जो है वो same है, if I am writing this, it itself shows this is square root, if I am writing this, this itself shows it is square root, ठीक है, यह तो हुआ, symbol, अब इसके पीछे solution क्या होता है, जो हम square root करते हैं, वो कैसे होता है, तो हमारे पास question था, x into x and उसका square root, हमने सबसे पहले this cap को open किया, क्योंकि मैंने अभी जस्ट बताया कि power half में जाके convert होता है, कर दिया, now, इनकी power कुछ नहीं है means क्या है, 1 है, base same है, तो power क्या होगी, add हो जाएगी, तो x to the power 2 हो गया, and whole to the power half, power to the power is always multiply, cancel हो गया, and x to the power 1 means x, यहाँ पे कांसी property लगी, so another very important property of maths is, if we have power to the power, then power will be multiplied, ठीक है, तो हम question लेके चले थे, x into x, या जो भी आपको लिखना है, ऐसा लिख लिजिए, and finally it is giving a result, x, पूरी cap जो है square root की, symbol हट चुका है, वो हटा कैसे, तो उसके पीछे का क्या story है, वो मैंने आपको बताया, and this is very very important, यह समझना बहुत जरूरी है, otherwise आप square root को समझ ही नहीं पाएंगे, ठीक है, तो हमने square पडा, then we learnt square root, we learnt so many properties, and उसके बाद अभी हमने last जो pattern किया, this is also very important, so student this was all about the square and square root, again I am saying it is very scoring, तो आप इसको बहुत अच्छे से prepare कीजिए, and बहुत सारी question practice करें, ठीक है, thank you, so another good one example is, again it is in mixed numeral, find the square root of 9, 67 upon 121, अभी तो हम इसे solve करने का सोच ही नहीं सकते, जब तक की हम इसे fraction में convert नहीं करें, ठीक है, तो सब से पहले हम इसे क्या करेंगे, fraction में convert करेंगे, and as I told you, mixed numeral का जो procedure होता है, मैं आपको फिर से repeat करूंगी, एक minute, 67 upon 121, mixed numeral का procedure होता है कि, इन दोनों को multiply करिए, plus उसमें यह numerator plus करी, ठीक है, तो हमने यह procedure लगा है, and now it is finally, 1156 upon 121, now I will apply the property, individual लिख दूंगी मैं इसे, upon 121, ठीक है, individual लिखने के बाल, इसका तो मैं आपको solve नहीं करके बताऊंगी, क्योंकि मैं बहुत बार आपको बता चुकी हूं, 121 is equal into 11 into 11, and square root remove हो जाएगा, and square बन रहें, but 1156 को हम solve करेंगे, अब अगेन आपके पास दो तरीक है, either you can use, prime factorization, or you can use long division, मुझे long division जाद मजा आता है, ता I will solve through, long division method, pair बना दिया हमने, ऐसा number choose करेंगे, जो 11 न जाए, यह 11 सी कम, तो 3 3s न 9, pair copy कर दिया, but immediately यहाँ पर free add करना, न भूले, because यह adding नहीं करी, तो पूरा question आपका गडबड हो जाएगा, ठीक है, अब हम forza से देंगे, 64 forza, 256 ठीक है, subtract होगे, remainder 0, means 34 is the square root of 1156, so I can write, in place of 1156, 34 into 34, and finally it is 34, because यह pair बन रहा है, the square root जो है, वो remove हो जाएगा, so your answer is 34 upon 11, अगर यह further solve हो रहा है, simplify हो रहा है, ठीक है, इसके बाद है, square root of, find the solving question, another example is, 1875 upon 3888, सबसे बहले आप इसको देखिए, कि simplify हो रहे हैं, क्या, तो अगर इस simplify हो रहे हैं, तो हम preference देंगे, इनको simplify करने के लिए, I think यह 3 से cancel हो रहे है, हम 1875 को 3 से divide देके देखेंगे, 3 6 से 18, 7 कोपी, 3 2 से 6, remainder 1, 5 कोपी, 3 5 से 15, यह मैंने आपके लिए divide करके बता है, otherwise तो आप इसे यही cancel कर सकते हैं, means it is cancelling by 3 and it is equivalent to 6 25, similarly 3 8 8 को भी आप 3 से divide देके देखेंगे, 3 1s are 3, 8 कोपी, 3 2s are 6, 8 कोपी, 3 9s are 27, 1 बचा, अगला 8 कोपी and 3 6s are 18 and remainder जो है वो 0 आ रहा है, means इसका simplification हुआ, 1 2 9 6, आप normal cancellation अगर कर सकते हैं, तो normally करिए, आप divide देखे करना चाहते हैं, तो divide देखे करिए, depends on you, मेरा काम आपको बताना था, तो मैंने आपको समझा दिया, चीक है, तो यह cancel हो गए, lowest form में, अब 6 25 का आपको square root find करना है, तो again हम long division method करेंगे, क्योंकि यह जल्दी solve हो जाता है, 2 2s are 4, नाम इसका long division है, but it is easy as compared to prime factorization, ठीक है, 2 2s are 4, remainder हुआ 2, 25 copy, यहां पर 2 हमने add कर दिया, so it is 5, 5s से देखे देखते, 45 5s are 2 25, तो the square root of 6 25 is 25, ठीक है, square root remove हो गया, and finally it is 25, अब हमें solve करना है, 1 2 9 6, again I will prefer long division method, 1 2 9 6, 1 2 9 6, pair बना लिए, आप दिखे, यहां से आप 4 4s are 16 कर सकते हैं, but 12 से greater हो जाएगा, तो हम क्या करेंगे, 3 3 is a 9, immediately 3 को हम यहां add करेंगे, remainder हुआ 3, pair copy होता है, इसलिए हमने 96 copy कर लिया, अब हम ऐसा number सोचेंगे, तो I think 6 से जाएगा, 6 से 6 से 6 से 3 9 6, remainder 0, तो फेक्टर और जो square root of 1 2 9 6 is 36, so I can write 36 into 36, so finally it is 36, because square root जो है वो remove हो जाएगा, अब आप इसके बाद देखें कि cut down हो रहा है, तो cut down करें, otherwise यहां पर answer छोड़ देंगे, so your answer is 25 upon 36, so student हमने variety of question लिया है, अब हम conclude करेंगे,